महराश्ट्र की राजनीती में स्यासी स्तंकट थमने का नाम नहीं दे रहा है शिवसेना के प्रमुप उत्थव ठाकरे स्तं बगावत कर बैठे 40 विधायक और अब 40 विधायक कई बड़ी चुनोतियों का स्तामना भी कर रहे हैं जी हां मुझुदा मुख्य मंत्री एकनात शिंधे और 49 विधायकों के स्तामने अब कई बड़ी चुनोतियों भी खड़ी हो चुकी हैं वज़ा रहा एकनात शिंधे का पहला मंत्री मंडल का गठन और अब इंतजार है दूसरे मंत्री मंडल के गठन का और इसमें इंतजार ये किया जा रहा है कि आखिर का दूसरे मंत्री मंडल के गठन में किस मंत्री को कौन सफ़र दिया जाएगा लेकिन इसी बीच बीजेपी के स्तार्थ शिंदेगुट के विधायकों की अनबन शुरू हो चुकी है इसी बीच शिंदेगुट के जाने माने नेता ने एक बहर बड़ा अल्टिमेटम दे दिया है हम बात कर रही हैं यहाँ पर शिंदेगुट के समर्थक निर्दलिय विधायक बच्चु कडु के बारे में बच्चु कडु ने स्तरकार को एक नवंबर का अल्टिमेटम दे दिया है और उन्होंने अब अलग रहा करने का एलान कर दिया है दरसल जानकारी के लिए आपको बता दें कि शिंदे स्तमर्थक निर्दलिय विधायक बच्चु कडु और बीजेपी स्तमर्थक निर्दलिय विधायक रवी राणा एक दूसरे से उलजने के मामले के चलते इस वक्त सुर्ख्यों में बनिवे हैं बच्चु कडु और रवी राणा दोनों ही अमरवती जिले से आते हैं बच्चु कडु अचलापुर विधान स्तफा से निर्दलिय जीते हैं तो वही रवी राणा बढ़ने रा विधान सीट से निर्दलिय जीते हैं आपको बता दें कि बच्चू कडू उद्धर ठाकरे के सरकार में राज्य मंत्री भी रह चुके हैं लेकिन उन्होंने मंत्री पद छोड़ कर शिंदे के स्तमर्खन में बगावत की और अब बच्चु कडु को जब एकनात्थ शिंधी के पहले मंत्री मंडल विस्तार में मंत्री नहीं बनाया गया तो वे हैं अब अपनी नाराजगी को जाहिर करते वे दिखाई दिये हैं बच्चू कडू का कहना रहा है कि रवी राणा के आरोपों से ये संदेश गया है कि एकनाश शिंधे ने विचारों के कारण नहीं बलकि पैसे और सत्ता के कारण वगावत की। और मुख्य मंत्री एकनाश शिंधे और उप मुख्य मंत्री देवेंद्र पड़न्विस पर अब सवाल या निशान लगा दिया है। पुट को किस तरीके से बक्षू भी स्थम्खाले रखते हुरी नसराती है। पुक झाश बलकि और मुख्य नसराती है।